Good evening students. तो आज का जो हमारा सेशन है जिसके अंदर हम बात करेंगे इंग्लिश का पोर्शन, और जो इंग्लिश का सिलेबस हम पढ़ेंगे वो आपका कॉमन रहेगा CET, LDC, उसके अलावा Army Clerk प्लस आपका SSC. ये हमारा मेन टारगेट रहेगा। और जिन भी स्टूडेंट्स को ऑफलाइन और ऑनलाइन बैचेस ज्वाइन करने हैं तो आप gradeup defence academy के जो है कॉन्टैक्ट नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, तो आप लोगों को सारी डिटेल में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। और वैसे मैं आपको बता दूं कि ऐप के ऊपर आपको ग्रामर प्लस जो बच्चे लाइव क्लास लेना चाहते हैं यानी कि कंप्लीट सिलेबस ऑनलाइन क्लास लेना चाहते हैं तो ग्रामर प्लस वोकैब का उनको कंप्लीट सिलेबस मिल जाएगा। और साथ साथ इन दोनों पोर्शन का आपको जो है प्रैक्टिस भी मिलेगा। क्लियर है सभी बच्चों को? उसके अलावा हमारे जो बैचेस हैं ऑफलाइन वो पाँच तारीख से स्टार्ट हो रहे हैं, यानी कि फाइव ऑफ सितंबर, तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। और लाइव क्लास प्लस आपका ग्रामर और वोकैब का प्रैक्टिस सेशन जो है आपको ऐप पर कंप्लीट क्लासेस मिल जाएंगी। तो आज का जो मेरा सेशन है जिसके अंदर हम बात करेंगे कुछ बेसिक से क्वेश्चंस जो फिल इन द ब्लैंक्स के आते हैं एग्जाम में, और उसी के अंदर हम थोड़ा सा बेसिक भी समझते हुए चलेंगे कि किस तरीके से जो क्वेश्चंस हैं वो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। बेसिक और प्लस आपके ग्रामर वाला जो पोर्शन है उसके कुछ चैप्टर्स पर हम बात करेंगे, ठीक है। तो आपको आज का जो सेशन होगा जिसके अंदर थोड़ा आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से आपसे जो है क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा अगर मैं बात करूं तो टेन क्वेश्चंस तक फिल इन द ब्लैंक्स पूछे जाते हैं, और वो ज़्यादातर आप देखिएगा ग्रामर के preposition, time and tense, conditional sentence, उसके अलावा कंजंक्शन, इन सारे चैप्टर, आर्टिकल, इन सारे चैप्टर से बहुत ज़्यादा फिल इन द ब्लैंक्स आपके पूछे जाते हैं। तो हम उन्हीं के ही कुछ आज के जो सेशन है जिसके अंदर प्रैक्टिस यानी कि कुछ क्वेश्चंस के ऊपर बात करेंगे। तो चलिए देखते हैं कुछ क्वेश्चंस। तो यहाँ पर आपका जो है फर्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है इसके अंदर क्या आंसर आएगा। सबसे पहले जब आप fill in the blank solve करते हो तो आपको ध्यान रखना है कि fill in the blank solve करते ही आपके दिमाग में चैप्टर क्लिक करना चाहिए कि ये कौन से चैप्टर से रिलेट करता हुआ है, है ना। तो आपको जो ब्लैंक दिया हुआ है उसको देखते ही आपके दिमाग में क्या क्लिक कर रहा है, कौन सा चैप्टर हो सकता है बेटा, यानी कि टाइम एंड टेंस, है ना। टाइम एंड टेंस चैप्टर से रिलेट कर रहा है। और टाइम एंड टेंस के साथ साथ आप ध्यान रखें यहाँ पर नरेशन का भी स्टेटमेंट है, है ना। डायरेक्ट से किसमें कन्वर्ट हुआ है सेंटेंस, इनडायरेक्ट में, पर मेनली आपसे पूछा जा रहा है टाइम एंड टेंस से रिलेटेड। तो पहला क्वेश्चन जो है आपका, ही टोल्ड मी दैट, इसमें क्या आंसर होगा? He told me that he in India the previous year. यहाँ पर लिखा हुआ है कि लास्ट जो है ईयर से वो भारत में क्या कर रहा है बेटा, काम कर रहा है, कुछ ऐसा ही स्टेटमेंट है। तो अगर अपन बात करें इस कॉन्सेप्ट को तो इसमें कौन सा टेंस लगना चाहिए, सिंपल पास्ट। और नरेशन के हिसाब से देखेंगे तो पास्ट परफेक्ट या पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, यही होगा। दोनों कॉन्सेप्ट आप समझें। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन जो है, यहाँ पर पास्ट टेंस है, ये सीक्वेंस ऑफ टेंस भी कहलाता है। अगर बाहर की साइड कौन सा टेंस है, पास्ट टेंस, तो अंदर की साइड यानी कि अंदर वाले पोर्शन में सेंटेंस में क्या होगा, पास्ट टेंस ही होगा। तो हमारा ये वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन की तरफ बात करें तो हैड के बाद क्या लगा हुआ है, बीन, और बीन के बाद क्या लगा हुआ है, वर्किंग। तो ये हो सकता है अपना आंसर, क्योंकि <coughs> हमें चेक करना है कि पास्ट परफेक्ट आएगा या पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस आएगा, यही होगा। तो इसको मैं डाउट में एक बार रखती हूँ। अब सी ऑप्शन करते हैं तो वापस से प्रेजेंट, तो हम इसको हटा देंगे। डी ऑप्शन जो है हैड बीन वर्कड, ये कब आता है सेंटेंस में, जब सेंटेंस में ही की जगह पर या फिर ही की बात करूं तो ही यहाँ पर सब्जेक्ट है कि ऑब्जेक्ट, काम कौन कर रहा था, उसने बताया कि वो काम कर रहा था, तो ये सब्जेक्ट हो गया।
और जब सब्जेक्ट हो गया तो ये वाला स्ट्रक्चर तो कब लगता है, जब ऑब्जेक्ट से सेंटेंस शुरू होता है। Had plus been plus verb की थर्ड फॉर्म। या तो यहाँ पर क्या होता, हैड वर्क, तो सब्जेक्ट से ये आंसर हो जाता, लेकिन फिर दो आंसर हो जाते हमारे पास। तो इस वजह से बीन दिया हुआ है तो आपको ध्यान रखना है ये ऑब्जेक्ट से शुरू होने वाले सेंटेंस में आता आंसर, ठीक है। तो इसीलिए अपना आंसर अप्रोप्रिएट कौन सा हो जाएगा, बी हो जाएगा। आप एक एक चीज को समझिए, बेसिक सी चीजें हैं तो आपको क्लियर हो जाएगा कि हमारा आंसर जो होगा वो कौन सा होगा। क्लियर हुआ? चलिए तो सेकंड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और ये भी बहुत इजी सा क्वेश्चन है। बताइए बच्चों क्या आएगा आंसर। अब पहले हम देखते हैं कि सेंटेंस की शुरुआत किससे हो रही है, मॉडल से, यानी कि वुड लगा है जो कि मॉडल है और हेल्पिंग वर्ब के रूप में यहाँ पर काम कर रहा है, ऐसा ही है। तो वुड जो है मॉडल है, मॉडल के बाद वर्ब की कौन सी फॉर्म आती है, जो कि यहाँ पर दे रखी है पहले से, है ना। तो इसका मतलब हो गया कि आगे वापस से तो we one नहीं आएगा, ऐसा ही है। तो हमारा जो बी ऑप्शन हो गया वो क्या हो गया, कट गया। अब आपको ध्यान रखना है कि बेटा वुड के बाद यदि लाइक they रखा हो या फिर वुड के बाद क्या दे रखा हो, माइंड दे रखा हो, ये मैं आपको बता रही हूँ तो आपको ध्यान रखना है। ये दोनों ही किस रूप में काम कर रहे हैं, तो इनके बाद जब भी आपको कोई वर्ब और लगानी पड़े तो आप हमेशा क्या लगाओगे, इन्फिनेटिव लगाओगे। तो इस वजह से जो है वो आपका करेक्ट आंसर क्या आएगा, बस देखते ही लगा दीजिए। और माइंड जो वर्ब होगी वो इन्फिनेटिव को भी फॉलो करती है, ये भी ध्यान रख सकते हो। तो ये ऑप्शन कट जाएगा, ये ऑप्शन और ये ऑप्शन। अब इन्फिनेटिव क्या होता है, इन्फिनेटिव टू प्लस वर्ब की, जो किसी वाक्य में किसकी तरह काम करती है, ये भी बेसिक की क्लास के अंदर मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि इन्फिनेटिव, जेरंड, पार्टिसिपल क्या होता है। तो यहाँ पर हम बात करें कि इन्फिनेटिव जो होती है वो वर्ब की ही एक फॉर्म होती है जो किसी भी सेंटेंस में किसकी तरह काम भी करती है, नाउन की तरह। इसे हम और क्या बोलते हैं, वर्ब का पांचवा रूप भी बोलते हैं, फिफ्थ फॉर्म भी बोलते हैं। I hope ये क्लियर हो गया होगा क्वेश्चन आपको।
अच्छा, अब अगला क्वेश्चन बताइए, सभी लोग कोशिश करेंगे, क्या आंसर हो सकता है? फटाफट जवाब दें आप लोग। I I reply to my letter in the next few days. मैं जो है कुछ दिनों में मेरे लेटर के जवाब की क्या कर रहा हूं, आशा कर रहा हूं, उम्मीद कर रहा हूं, वेट कर रहा हूं या फिर गेट प्राप्त कर रहा हूं, क्या हो सकता है? तो अगर आप इस सेंटेंस के भाव को समझे, पहली बात तो इसमें जो पूछा जा रहा है वो वर्ड फिलर है। शब्द को भरिए कि सिचुएशन के अकॉर्डिंग कौन सा शब्द जो है यहाँ पर लग सकता है, ठीक है। होप तो कब की जाती है, जैसे कहते हैं ना मैं उम्मीद करता हूं आप खुश होंगे, है ना, तो ऐसी सिचुएशन में हम होप वर्ड का यूज करते हैं। यहाँ पर आपने लेटर लिखा था, लेटर किसी को लिखा होगा ना, और लेटर का आप क्या कर रहे हो कि भाई लेटर का जवाब मेरे तक आएगा। अब वेट तो कर नहीं रहे, वो कभी भी हो सकता है कोई भी एक्शन, है ना। वेट किसका होता है, मेनली पर्सन का होता है, और गेट तो यहाँ वैसे ही नहीं आ सकता क्योंकि सेंस ही नहीं बैठ रहा। तो आंसर हो सकता है सी या फिर बी। अब अप्रोप्रिएट मैंने कहा कि ये पर्सन के लिए यूज होता है, तो आप उम्मीद ही करोगे कि भैया मैं जो है मैंने नौकरी का फॉर्म भरा था, वहां से उम्मीद है मुझे कि क्या हो जाए जनरल वे में। तो आप एक अगर जनरल वे भी समझो तो आपका आंसर जो है वो करेक्ट आ जाएगा। क्या बेटा, अभी जैसे आप पेपर भी दे रहे हो तो वर्ड फिलर के भी काफी सारे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, क्यों ऐसा ही है ना, पेपर के अंदर आपके एग्जाम में वर्ड फिलर के भी काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपको सिचुएशन के अकॉर्डिंग ये भी ध्यान रखना। उसके साथ साथ वर्ड फिलर कहाँ काम आते हैं वो भी ध्यान रखो। तो क्लोज टेस्ट जो होता है यानी कि पैसेज, पैसेज के अंदर आपसे क्या भरवाए जाते हैं, वर्ड्स भरवाए जाते हैं, जो कि SSC में मेनली आता है, है ना। तो इसके लिए आपको क्लोज टेस्ट के लिए बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। और पैसेज में पूछे fill in the blanks, word filler, या सेंटेंस में पूछे, हमें तो क्या समझनी है, सेंटेंस के भाव को समझना है और फिल इन द ब्लैंक्स को सॉल्व करना है। क्लियर हो गई बात, है ना। ओके, फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। फोर्थ क्वेश्चन में क्या आंसर आ सकता है, बताओ बेटा, जल्दी बताओ आंसर।
कौन सा आंसर आएगा? तो अगर हम इस सेंटेंस को समझें तो क्या लिखा हुआ है? The better team we lost the match. हमारे पास बढ़िया टीम थी फिर भी हम मैच को क्या हो गए, हार गए। अब यदि पहला ऑप्शन देखते हैं, इसमें पहले ये भी समझ लो, अभी जैसे मैंने सारे क्वेश्चंस में आपको बताया कि किस टाइप का फिल इन द ब्लैंक्स आपसे पूछा जा रहा है। इस सेंटेंस के अंदर अगर आप देखोगे तो प्रपोजिशन, कंजंक्शन का रूल कहीं ना कहीं फॉलो हो रहा है, ऐसा ही है बेटा। तो डेस्पाइट के साथ ग्रामर में याद रखना, एरर में भी आता है, कभी भी डेस्पाइट के साथ बेटा क्या नहीं लगता, तो ऑप्शन फर्स्ट हमारा। दूसरा वाला देखें, डेस्पाइट द बेटर टीम, अच्छी टीम के बावजूद, मतलब अच्छी टीम किसके पास थी, किसी के पास तो होगी, तो कुछ सेंस प्रॉपर नहीं आ रहा है ना, तो इस वजह से जो है बी ऑप्शन सिंगल नहीं आ सकता। कोई नाउन फॉर्म क्या है, कंडीशन कैसे है, वो नहीं क्लियर कर रहा। अब यहाँ पर अगर बात करें तो डेस्पाइट जो है उसके बाद, हालांकि ऑफ नहीं लगता, लेकिन डेस्पाइट के बाद जिरंड का प्रयोग हो सकता है और उससे क्या होगा कि सेंटेंस का प्रॉपर मीनिंग निकलेगा। तो क्या बोलेंगे, despite being the better team we lost the match. हम क्या कर दिए, हमने मैच को खो दिया। जैसे कहते हैं ना, हमारे पास अच्छी टीम थी, हमारे पास अच्छे प्लेयर थे, तो डेस्पाइट हैविंग बेस्ट प्लेयर, हमारे पास अच्छे प्लेयर थे, फिर भी हम क्या किए, मैच हार गए। तो हैविंग, बीइंग, इस तरीके की कंडीशन जो है हम लगाएंगे किसके साथ, डेस्पाइट के साथ। और ऑल्दो का प्रयोग हो नहीं सकता, क्योंकि ऑल्दो के साथ भी हमेशा क्या लगता है, पहले सब्जेक्ट लगता है, जो कि यहाँ पर दिया नहीं है। और सब्जेक्ट आएगा तो इसके साथ क्या आएगी फिर, जो कि है ही नहीं वर्ब, है क्या इसमें, अगर आप समझो तो वर्ब भी नहीं दे रखी इसमें। और आपको ये ध्यान रखना है बेटा, और भी चीज़ें मैं बता देती हूँ आपको, जैसे डेस्पाइट है, उसके अलावा बेटा ड्यू टू है, इनके साथ ज़्यादातर आप देखिएगा नाउन कनेक्ट होती है, ठीक है। और ये जो कन्वर्ट होती है वो फ्रेज में कन्वर्ट हो जाता है। फ्रेज को हम क्या बोलते हैं, वाक्यांश।
ये वाक्य का एक अंश होता है। यहाँ पर ये जो सब्जेक्ट होता है वो इस फ्रेज को क्वालिफाई करता है। हमारे पास बढ़िया टीम थी, हमारे पास अच्छी टीम होने के बावजूद हम टीम को क्या कर दिया, हमारी टीम मतलब मैच को हार गई। तो ये फ्रेज में कन्वर्ट होते हैं ये वाले पोर्शन, तो इस वजह से जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा that will be C. Clear हो गई अच्छे से बात है ना। इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं तो आपको ध्यान रखना है। जैसे due to heavy rainfall, due to heavy rainfall क्या हो गया, सभी लोग है ना घर से बाहर नहीं निकल पाए, ऑफिस नहीं जा पाए, तो ऐसे भी सेंटेंस बनते हैं। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस बताइए, पांचवा नंबर में क्या आएगा आंसर। बहुत सारे बच्चे जो है रिप्लाई कर रहे हैं। गुड इवनिंग बेटा सभी को, गुड इवनिंग। लाइव क्लास में भी जवाब दे रहे हैं काफी सारे बच्चे ना। पांचवे का सी आंसर दिया है, अच्छा पांचवे का आंसर भी दे दिया, पांचवे का जल्दी से आंसर दो। अरविंद, अरविंद ने जवाब दिया है पांचवे का। हाँ बेटा बताओ जल्दी से फिफ्थ का क्या आंसर आएगा, क्या आंसर आएगा पांचवे का? अच्छा ए आ सकता है। तो देखते हैं सेंटेंस में क्या लिखा है, बहुत सिंपल सा सेंटेंस है ना, देखते ही पता चल जाएगा। His office is on the, building के अंदर क्या होती है, बिल्डिंग में क्या होती है बेटा, फ्लोर होते हैं। तो सिंपल सा आंसर देखते ही क्या आ जाएगा, फ्लोर। अच्छा एक और बेटा स्टोरी, कंफ्यूजिंग सिचुएशन आती है ना, स्टोरी और क्या फर्क होता है?
बताओ बेटा क्या मीनिंग होता होगा इसका? तो देखो इनको आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे तो फ्लोर आ रहा है, स्टोरी वाला वर्ड नहीं है, लेकिन आप जनरल सेंस में थोड़ा समझ लें। इस स्टोरी का मतलब जो होता है वो तो होता है क्या, कहानी, ठीक है। और इस स्टोरी का मतलब भी क्या होता है, ये पांच मंजिला मकान है। तो इस तरीके से बोलना हो तो five stories building is this, ठीक है। और मैं पांचवें मंजिल पे रहता हूं तो मैं पांचवा स्टोर नहीं बोलूंगी, ठीक है, फिर मैं क्या बोलूंगी, पांचवें फ्लोर पे रहता हूं। तो इस वजह से यहाँ पर आपका अप्रोप्रिएट आंसर होगा ए। क्लियर हुआ? नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका भी बताइए आंसर। सभी बच्चे कोशिश कीजिए आप लोग। छठा क्वेश्चन जो है इसका जवाब दीजिए। आई कम, मैं जोधपुर से हूं, डायरेक्टली हम क्या बोलते हैं, ऐसे ही बोलते हो बेटा, या फिर I belong, belong के साथ फिक्स प्रपोजिशन क्या लगता है, फ्रॉम जोधपुर, ऐसा ही होता है बेटा। अब यहां पर बोल रहा है मैं कहां से आया हूं, कहां से संबंध है मेरा, एट तो हो नहीं सकता, है कि नहीं है, इसमें होता तो इन इनका भी सेंस नहीं बैठ रहा था। To I come to England, ये हो सकता है क्या? लेकिन वर्ब भी तो ध्यान रखनी है अभी अपन को, वर्ब पे तो ध्यान गया ही नहीं था पहले, बताओ। और बियॉन्ड, ये देखो क्या हो सकता है बेटा, बताओ। देखो सिंपल सी बात है, फ्रॉम आंसर हो सकता था, अपन ने इस पे ध्यान नहीं दिया है ना। हाँ बेटा, आना जाना, गो, कम, इनके साथ जैसे अभी बिलोंग लगाया, इनके साथ प्रपोजिशन टू लगता है, कम वाला नहीं ध्यान दिया था अपन ने, इस वजह से यहाँ पर अप्रोप्रिएट सी होगा बेटा, ए मत करना, ठीक है। डायरेक्टली लिखता मैं कहाँ से हूं तो बोलते क्या, I am from आप कहाँ से आए हो? I come to Jodhpur. Particular बताना है ना आपको कि कहाँ से आए हो। ये वर्ब जो थी इसको ध्यान नहीं दिया था, इस वजह से आपने फ्रॉम बताया, लेकिन फ्रॉम की जगह पे अप्रोप्रिएट क्या आएगा? टू आएगा। ठीक है, I come to England, मैं बेसिकली कहाँ से संबंध रखता हूँ? इंग्लैंड से। इसका मतलब ये हो रहा है। और डायरेक्ट अगर हेल्पिंग वर्ब ऐसे लगी होती तो अपन क्या लगाते? प्रपोजिशन फिर। और ये क्वेश्चन किसका था बेटा? प्रपोजिशन चैप्टर का था। क्लियर हो गई बात सभी को अच्छे से, है ना? कम वाले वर्ड को ध्यान रखना। अच्छा नेक्स्ट है, अगला क्वेश्चन बताइए, seven number, seven number question में क्या आएगा? इज, यहाँ पर जो है मैं जय लिख देती हूँ नाम, इज जे, जय क्रिस से क्या बड़ा है? अब यहाँ पर देखें तो टॉलर के साथ दैट तो लगता नहीं है, टॉलर के साथ अगर लगता तो क्या लगता? तो हमारा ए ऑप्शन कट गया। अच्छा चैप्टर भी बताओ कौन सा हो सकता है, ये कौन से चैप्टर का है क्वेश्चन? डिग्री, डिग्री मतलब बेटा एडजेक्टिव, एडजेक्टिव के अंदर डिग्री है कि नहीं है? तो आप चैप्टर भी देख सकते हैं। बस आपके दिमाग में अगर चैप्टर ध्यान है तो उस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी पॉइंट्स होते हैं इंपॉर्टेंट, वो दिमाग में क्या होने चाहिए? क्लिक होने चाहिए। सबसे पहले आप एरर कर रहे हो, fill in the blank solve कर रहे हो, तो आपके दिमाग में वो चैप्टर, सबसे बड़ी बात क्या होती है जब फिल इन द ब्लैंक्स या एरर करते हैं तो क्या होता है मैम, जब चैप्टर वाइज आप शीट देते हो तब तो हो जाती है, क्योंकि अपन को क्या ध्यान रहता है कि फोकस किस पे करना है, उस चैप्टर पे। लेकिन जब हम क्या करते हैं, मिक्स करते हैं फिल इन द ब्लैंक्स या एरर, तो हम चैप्टर पे ध्यान नहीं दे पाते। तो ऐसे वक्त पे भी आप जैसे एरर आ रही है तो एरर करते वक्त भी आपको क्या करना है, एक एक पोर्शन को, एक एक शब्द को ध्यान रखना। और फिल इन द ब्लैंक्स में तो और भी आसान हो जाता है, क्योंकि देखते ही चार ऑप्शन से पता चल जाता है, है कि नहीं है। तो यहाँ पर टॉलर की बात करें तो फिर वही बात, then नहीं लगा तो ये भी ऑप्शन कट गया। सी ऑप्शन अगर देखते हैं तो लिखा है एज टॉल, बिल्कुल सही है। एज एज के बीच में कौन सी डिग्री लगती है, ध्यान रखना है ये पॉइंट, कौन सी डिग्री, पॉजिटिव डिग्री लगती है, है कि नहीं है? तो अपना आंसर सी हो सकता है। अब डी भी देख लेते हैं एक बार। मोर टॉल, नहीं, मोर टॉल क्यों नहीं होता? क्योंकि टॉल कैसा शब्द है? सिंगल सिलेबल है कि नहीं है? सिंगल सिलेबल मतलब एक बार में बोला जा रहा है। तो टॉल जो है हमेशा ई आर लेता है, इसके साथ मोर का प्रयोग नहीं होता। तो अपना आंसर क्या हो गया? ऑप्शन जो है डी कट गया और आंसर क्या हो गया? सी। क्या करेक्ट बचा? As tall as. Clear सभी बच्चों को? चैप्टर ध्यान रखना आप क्या पूछा है मैं और मैंने आपको क्या क्लियर किया है। ओके बेटा, अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब बताइए आठवें नंबर का क्वेश्चन क्या आएगा बेटा? ये कैसा सेंटेंस है? पूरा है नहीं, वैसे क्लॉज के फॉर्म में है, क्लॉज ही है ना बेटा, पूरा नहीं है ना। यदि मैं अकेला, इफ ओनली आई, तो यहां पर विश की कंडीशन डिनोट हो रही है, किसकी? और विश की कंडीशन में चैप्टर देखो तो टाइम एंड टेंस का ही चैप्टर है, कौन सा? कंडीशनल सेंटेंस, शर्त वाले वाक्य, शर्त वाला उपवाक्य, ये है। इफ को ध्यान में रखते ही आपके दिमाग में आना चाहिए, कंजंक्शन ध्यान में आना चाहिए। तो एम नहीं आ सकता विश की कंडीशन में, वर आ सकता है, क्योंकि विश की कंडीशन में सब्जेक्ट चाहे सिंगुलर हो या प्लूरल, सभी के साथ क्या लगता है हमेशा? वर। अगर यहाँ पे बेटा मैं ही भी लगा देती ना तो भी क्या आता, लेकिन टेंस के अनुसार अगर देखें तो ही के साथ क्या आता है? वॉज। आई के साथ भी वॉज, दे के साथ वर। लेकिन यहाँ पर सब्जेक्ट चाहे सिंगुलर हो या प्लूरल, किसकी कंडीशन? उसके साथ साथ कंडीशनल सेंटेंस की कंडीशन में हमेशा वर लगेगा। अब आगे आते हैं, आंसर तो बता दिया पर सी भी देख लेते हैं। याद रखिएगा कंडीशनल सेंटेंस के इफ वाले क्लॉज में कभी भी मॉडल का प्रयोग, जब ये मॉडल है तो ये भी मॉडल है, तो ये दोनों ऑप्शन, तो आंसर क्या बचेगा? क्लियर हो रही है बात? अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं, नौ नंबर। चलिए जवाब दीजिए नौ नंबर में क्या आएगा आंसर?
सर्च किया? हाँ, नहीं किया? तो बेटा क्वेश्चन देखें, they have put speed bumps on the road to accident. Accident को रोकने के लिए उन्होंने स्पीड बम्प्स को बनाया, ऐसा ही कुछ कह रहा है बेटा सेंटेंस। तो हम देखें अगर अवॉइड का मतलब, यहाँ पर सिंपल सी बात है, वापस से क्या आ गया बेटा, वर्ड फिलर। आपको शब्द को भरना है और शब्द को भरना पूछा जाए तो परिस्थिति समझनी है, जर्नल, एक एक वर्ड को समझिएगा तो आप इस टाइप के क्वेश्चंस को कर सकते हैं। ये सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं बेटा फिल इन the blanks में, कंफ्यूजिंग वर्ड। कंफ्यूजिंग वर्ड भी तो क्या होते हैं, इस सिचुएशन में ये वर्ड लगता है, ये सिचुएशन में ये वर्ड लगता है। अब बात करते हैं अवॉइड, ठीक है। अवॉइड का क्या होता है, यूज कब होता है? जैसे मान लीजिए आपका कोई दोस्त है, आप उससे बात नहीं करना चाहते, तो वो कहीं से निकल रहा है तो आप उसको क्या करोगे? मतलब जिस चीज को हम जानते हैं उस चीज को हम क्या करते हैं फिर अवॉइड करते हैं बेटा। समझ में आ गई बात? और प्रोहिबिट की बात करूं तो प्रोहिबिट कब लगता है? जैसे गवर्नमेंट के कोई रूल्स हो, कोई हायर अथॉरिटी हो, वो आपको क्या कर रही है, आप इस कमरे में प्रवेश नहीं कर सकते। हिंदी में क्या बोलते हैं, वर्जित करना। वर्जित करना बोलते हैं ना बेटा। तो रेस्ट्रिक्शंस जहां लगाई जाए थ्रू हायर अथॉरिटी, तब आप प्रोहिबिट वर्ड का प्रयोग करेंगे। तो ये तो हो नहीं सकता बेटा, अवॉइड भी नहीं हो सकता। प्रिवेंट का मतलब क्या होता है, बचना या रोकना। हिंदी में इसका भी मतलब बचना हो जाता है, या फिर क्या बोल देते हैं, नजरअंदाज करना, किसी को टालना, ऐसे भी बोल देते हैं। लेकिन ये मेनली जिस चीज के बारे में हम अवेयर थे उस चीज से हम अवॉइड, उसको अवॉइड किया, ठीक। लेकिन यहाँ पर एक्सीडेंट से थोड़ी अवेयर थे, बस आगे फ्यूचर में एक्सीडेंट ना हो इसलिए हमने कुछ ऐसा क्रिएट किया, ठीक है। तो प्रिवेंट हो सकता है, जिसका मतलब क्या होता है, बचाव। हिंदी में अगर शुद्ध समझो तो इसका मतलब क्या होता है, एक्सीडेंट के बचाव के लिए तो हम स्पीड को भी धीरे चलाते हैं, रोड पे भी स्पीड ब्रेकर लगाए जाते हैं, लगाए जाते हैं, और स्पीड को भी कंट्रोल किया जाता है, आपको पता है मशीन से भी कंट्रोल करते हैं।
फॉरवर्ड तो आ नहीं सकता, फॉरवर्ड का तो मतलब क्या होता है, मना करना, तो ये तो वैसे ही नहीं बैठ सकता बेटा। जैसे do not make a noise, ये सिचुएशन कैसी है, फॉरवर्ड है कि नहीं है, तो ये तो हो नहीं सकता। अब प्रिवेंट जो होगा वो आंसर होगा आपका, ये बेटा बी हो जाएगा और ये ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। ठीक है बेटा। अच्छा, अब आपको ध्यान रखना है, जैसे आप बीमारी, बीमारी से बचने के लिए आप क्या करते हो, बचाव करते हो। जैसे आज बात करें कि अपन को कोरोना नहीं हो तो किसके लिए हम क्या लगवाते हैं, टीका लगवाया, वैक्सीनेशन, तो प्रिवेंशन ही तो कर रहे हैं हम। जैसे हम एक सिंपल वे में कहते हैं prevention is better than cure. किसी चीज के इलाज से पहले हमें क्या करना चाहिए, बचना चाहिए। किसी एक्सीडेंट में अपन इन्वॉल्व, यानी एक्सीडेंट अपने साथ हो जाए, उससे बेटर तो क्या है, पहले अपने आप को सुरक्षित या उससे बच के रहना चाहिए। क्लियर हो गई बात? तो इसलिए करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा, सी। ऑप्शन आप ए बी, इसको सी कर दीजिएगा। क्लियर? चलो तो अगला क्वेश्चन बताना है वो आपको। I hope सबको समझ में आ रहा होगा। दसवां क्वेश्चन बताओ बेटा, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। पहले आप देख लो चैप्टर कौन सा है, वर्ड फिलर ही है, चैप्टर के साथ साथ आपको word filler. I want to be a teacher, मैं बनना चाहता हूं एक टीचर जब मैं बड़ा हो जाऊं। हुए नहीं अभी, बड़ा हो जाऊं इसके लिए क्या होगा, एज तो आई, आई एज का तो यहाँ मीनिंग होगा नहीं, आई ग्रो अप हो सकता है, आई ग्रो, आई ग्रो नहीं, बड़ा हो जाऊं तो क्या होगा, तुम बड़े हो गए, you have grown up बोलते हैं ना किसी को, ग्रोन we three लगाते हैं क्योंकि है जब, तो ये आएगा नहीं, ये भी नहीं आएगा, तो सीधा आंसर आपका क्या हो जाएगा, ग्रो अप। जब मैं बड़ा हो जाऊं तब मैं एक टीचर बनना चाहता हूं। और बेटा एक चीज और ध्यान रखो, वैन के पहले अगर यहाँ पर कौन सा टेंस होता, पास्ट सिंपल, पास्ट कॉन्टिन्यू या पास्ट परफेक्ट, तो इधर भी कौन सा टेंस होता, यहाँ पर फिक्स होता कौन सा है कि नहीं है, टाइम एंड टेंस का रूल। लेकिन यहाँ पर कौन सा टेंस है बेटे, सिंपल प्रेजेंट, तो यहाँ भी क्या आएगा, सिंपल प्रेजेंट। इसको बेटा सीक्वेंस ऑफ टेंस भी बोलते हैं, मतलब आपका जो समय और काल है उसका भी एक क्रम चलता है।
आई बात समझ में? आपने पढ़ा भी होगा या आप पढ़ेंगे तो मैंने आपको क्लियर अभी भी कर दिया है कि व्हेन के बाद आपको सिंपल पास्ट लगाना होता है। अगर दूसरी साइड स्टेटमेंट में भी कौन सा टेंस हो, पास्ट टेंस हो। क्लियर हो गई बात? अगर उधर पास्ट होता तो ग्रू अप आता फिर। क्लियर है ना? ग्रू, ग्रो की सेकंड फॉर्म। अच्छा बेटा क्लियर हो गया दसवां क्वेश्चन, आगे बढ़े। ओके चलिए आगे देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन, बताइएगा इलेवन नंबर, शांति में पढ़िएगा और जवाब दीजिए। बहुत सारे बच्चे जो है जवाब दे रहे हैं, बताइए क्या आंसर आएगा। बहुत सारे बच्चे आंसर दे रहे हैं, फिर अपना जो है ऑप्शन छुपा भी रहे हैं, तो ऐसा ना करें, आंसर दे रहे हो तो कोई डाउट है तो आप पूछो, है ना। इलेवन नंबर क्वेश्चन, अरे एट्थ के बाद हम इलेवन नंबर पे आ गए बेटा, जल्दी से जवाब दीजिए सभी बच्चे। सुनील जो है वो जवाब दे रहे हैं, सुनील पुनिया। चलो तो जवाब दो बेटा, इलेवन नंबर में क्या आएगा आंसर। देखो क्वेश्चन पढ़ते हैं हम पहले। You are not allowed to use your mobile phone, so आप जो है आपको आज्ञा नहीं है। अच्छा इस सेंटेंस में समझना बेटा, यू जो है वो सब्जेक्ट है कि ऑब्जेक्ट, पहले तो ये बताओ मुझे। नो, आर के बाद क्या लगी है? फिर गड़बड़ मत किया करो बेटा, अगर मैं इसमें ब्लैंक दे देती फिर वही तुम गड़बड़ कर देते। तो समझो ये सेंटेंस में यू क्या है, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट है तभी तो आरंट अलाउ, आपको आज्ञा नहीं है, परमिशन नहीं है आपको किस चीज की, मोबाइल का प्रयोग करो आप। तो इसलिए क्या करेंगे फिर बेटा, it is no point to leave it on, इसको आप जो है एक्टिव रखें, फर्स्ट आएगा, या फिर it is no point in leaving it on, या बी, या फिर there is no point in leaving it on, कौन सा आ सकता है, या D there is no point to leave it on.
कौन सा हो सकता है बेटा? अगर डी देखोगे तो there is no point to leave, तो ये तो क्या लग गई, डी और सी आंसर बता रहे हैं, उन दोनों में क्या फर्क है देखो। अब यहाँ पर है there is no point in leaving it on, इसमें क्या लगा हुआ है, इन प्रपोजिशन के बाद क्या लगा सकते हो, ये तो होगा नहीं आंसर। क्लियर है? It is no point, it is no point ये नहीं होगा, ये कोई मुद्दा नहीं है। या फिर हम प्लेस की बात कर रहे हैं ना, मोबाइल फोन का प्रयोग नहीं कर, तो यहाँ पे ये कोई मुद्दा नहीं है कि आप क्या करें, अपने फोन को ऑन करके रखें। अब ध्यान से समझना है बेटा, आने को देखो इन्फिनेटिव का भी प्रयोग हो सकता है और जिरंड का भी, लेकिन अप्रोप्रिएट जो मीनिंग होगा वो आपका सी में देगा। कैसे? यहाँ बोल रहा है यहाँ कोई मुद्दा नहीं इस चीज में कि आप अपने, इस चीज में मुद्दा नहीं है, इस चीज का कोई मुद्दा नहीं है कि आप जो है अपने मोबाइल को जारी रखें, कंटिन्यू रखें। तो यहाँ पर इन प्रपोजिशन और प्लस में जो जिरंड है उसका प्रयोग बिल्कुल सही माना जाएगा, इसलिए आंसर क्या होगा, सी आंसर होगा। क्लियर हो गई बात बेटा? बहुत बढ़िया सेंटेंस है, आप इसको बहुत बढ़िया से समझिएगा। ओके, आई होप क्लियर हो गया होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं हम forty, uh, second twelve number question पर। इसमें तो आंसर सबका आ जाएगा। ये फ्रेजल वर्ब की कंडीशन है, ये फ्रेजल वर्ब का क्वेश्चन है। मीनिंग के हिसाब से get off, you should get off swimming, या स्टार्ट अप स्विमिंग, या टेक अप, या फिर टेक ऑफ। टेक ऑफ का मतलब तो क्या होता है, प्लेन जैसे क्या कर जाता है, टेक ऑफ कर जाता है। टेक अप किसी चीज को फॉलो करना। तो अब बताइए बचेगा क्या, ये तो नहीं होगा। वैसे सिंपल आंसर क्या हो जाएगा, स्टार्टअप। आपको जो है स्विमिंग क्या कर देनी चाहिए, शुरू कर देनी चाहिए, स्टार्टअप कर देनी चाहिए। तो यहाँ पर करेक्ट मीनिंग के हिसाब से भी आ रहा था, तो आंसर जो होगा वो क्या होगा, ए। ओके, थर्टी नंबर क्वेश्चन बताओ। ये टाइम एंड टेंस से रिलेटेड और, और सबका जवाब आना चाहिए।
बताओ बेटा कौन सा आंसर हो सकता है? जब अपन चैप्टर सारे खत्म कर लेंगे तो इसी तरीके से पहले चैप्टर वाइज है ना प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। चैप्टर भी बता दूंगी मैं आपको कि ये वाला चैप्टर कंप्लीट हुआ तो इसके क्वेश्चंस, बाकी के जो है mix fill in the blanks और एरर पे प्रैक्टिस करेंगे। उससे क्या होगा, आपको एग्जाम में समझ में आ जाएगा, क्योंकि एग्जाम में कैसा आता है, मिक्स आती है आपके, चैप्टर वाइज नहीं आता। वो तो आपको दे देते हैं कि भाई फिल इन द ब्लैंक्स क्या कीजिए, सॉल्व, एरर सॉल्व कीजिए, सेंटेंस इंप्रूवमेंट कीजिए। By this time next year क्या आएगा आंसर बेटा? By this time next year, इसको ध्यान में रखें, कीवर्ड है ये टाइम एंड टेंस का, इसमें टेंस लगता है बेटा फ्यूचर परफेक्ट। कौन सा टेंस? बस तो देखते ही ऑप्शन लगा दो, ये तो होगा नहीं। By this time next year, इस समय तक अगली साल, जैसे आज का दिन की तुलना हम कब से कर रहे हैं, आने वाले समय, कि इस समय तक जो है अगली साल तक मैं ऐसा काम कर लूंगा। मैं मतलब क्या कर लूंगा, I will have taken all my exams. Clear है, मैं सारे अपने पेपर कंप्लीट कर लूंगा, दे दूंगा। अच्छा अगला बताइए, 14 नंबर क्वेश्चन, 14 नंबर जो क्वेश्चन है उसमें क्या आंसर आएगा? फिक्स प्रपोजिशन का क्वेश्चन है, बहुत इजी सा है और बहुत बार एग्जाम में इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया है। बताइए क्या आएगा, बताओ बेटा जल्दी बताओ। डी फोर नहीं, और सोचो। इंटरेस्टेड, फिक्स प्रपोजिशन हमेशा, और इनके बाद अगर वर्ब आनी है तो बेसिक में, जैसे अभी भी अब तो अपन ने कही थी, क्या आएगी, चिरंड फॉर्म। क्लियर हो रही है बात? जैसे आवर्स के साथ कौन सा प्रपोजिशन, अभी आज ही अपन ने वर्ड पढ़े थे प्रोहिबिट, बताओ इसके साथ क्या लगता है? प्रोस्क्राइब, डेबार, प्रिवेंट, इसके साथ लगता है टू, इनके साथ लगता है बेटा फ्रॉम। क्लियर है? ये कुछ फिक्स प्रपोजिशन है जो जर्नल पूछे जाते हैं बेटा। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? चलिए तो आज का जो है क्वेश्चन 15 नंबर और सॉल्व कर लेते हैं। जल्दी बताओ क्या आएगा। कमलेश क्या आएगा आंसर? पंद्रहवें का आंसर बता बेटा। There are not people here. देखो ये किसका क्वेश्चन है, पहले तो ये देखो, अपने डिटर्मिनर का है कि नहीं है? डिटर्मिनर्स है ना बेटा ये, सम, अलॉट, मैनी, मच, क्यों? जो कि डिटर्मिनर्स में भी कौन सा पोर्शन, एडजेक्टिव बेटा, विशेषण एडजेक्टिव है। अब पीपल कैसी नाउन है और वो भी कैसी है, है कि नहीं? शॉर्ट में मैं लिखती हूँ ऐसे, काउंटेबल नाउन प्लूरल। तो बेटा काउंटेबल नाउन प्लूरल की कंडीशन में कभी भी मच किसके लिए आता है? अनकाउंटेबल नाउन, वो भी कैसी? मैनी का प्रयोग होता है किसके लिए? तो ये आंसर हो सकता है। अलॉट, अलॉट का मतलब बहुत सारे, मतलब अलॉट का प्रयोग भी ज्यादातर हम किसके लिए करते हैं? अनकाउंटेबल नाउन सिंगुलर, जैसे जिस नाउन को हम गिन नहीं सकते, a lot of thing, a lot of water बोलते हैं ना बेटा, तो ज्यादातर हम इसका यूज करते हैं, तो इसलिए C option. There are not some people here. अब सम का प्रयोग तो कब होता है? जब सेंटेंस कैसा हो, पॉजिटिव हो। अब सेंटेंस यहाँ पर कैसा है? यहाँ पर बहुत ज्यादा लोग, कुछ लोग नहीं ज्यादा, क्या मतलब हो गया? तो सम का प्रयोग सेंटेंस नकारात्मक है, इस वजह से नहीं आ सकता। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा? बी होगा। किस किस को समझ में नहीं आया? सबको आ गया? तो बेटा ये थे आपके 15 क्वेश्चन आज के सेशन के। कल का जो सेशन होगा उसके अंदर हम नेक्स्ट क्वेश्चंस पे बात करेंगे, ठीक है। आज के लिए तो इतना ही बात करते हैं। तो जिन भी स्टूडेंट्स को ऑनलाइन या ऑफलाइन बैचेस ज्वाइन करने हैं तो आप लोग जो है ज्वाइन कर लीजिएगा। और जो अपना GradeUp defence academy offline batch start कर रहा है वो है पाँच तारीख से, पर्टिकुलर LDC और CET के लिए। क्लियर है? तो आप लोग सारे फ्रेंड्स को बता देना जिनको भी LDC यानी कि हाई कोर्ट की वैकेंसी जो आई हुई है उसकी तैयारी करनी है, या फिर Rajasthan CET common eligibility test के लिए प्रिपरेशन करनी है, तो उसी के अकॉर्डिंग जो है अपना इंग्लिश का सिलेबस मैं कंप्लीट कराऊंगी। ठीक है बेटा, चलिए तो नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं।